Hello friends, welcome back to my channel. मैं हूँ काव्या और ये है फ्रेंड्स ब्यूटीफुल फुटबॉल लिली का प्लांट जिसमें बहुत ही ब्यूटीफुल फ्लावरिंग हो रही है। तो तीन चार फ्लावर ऑलरेडी मेरे गार्डन में फुटबॉल लिली के खिल चुके हैं और फुटबॉल लिली मई और जून में जो है इसकी फ्लावरिंग होती है। ये बल्ब से ग्रो होने वाला प्लांट है, तो अगर आपको ये प्लांट पसंद आ रहा है, ये फ्लावर पसंद आ रहा है तो आप इसके बल्ब्स ऑनलाइन या फिर आपके लोकल नर्सरी पर मिलता है तो आप वहाँ से लाकर लगा सकते हो। ये उसके पत्ते हैं, तो जैसे ही फ्लावरिंग कंप्लीट होता है पत्ते ग्रो होते हैं और नेक्स्ट ईयर के लिए ये एनर्जी स्टोर करके रखता है बल्ब्स में। तो बहुत ही ब्यूटीफुल जो है फुटबॉल लिली का फ्लावर होता है, बहुत बड़े साइज़ का इसका फ्लावर खिलता है। तो ये कुछ फ्लावर्स हैं मेरे गार्डन के। तो आज की वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ कुछ प्लांट्स जो कि मैं अभी रिसेंटली Govt Nursery से लेकर आई थी। तो एक वीडियो मैंने आपके साथ शेयर किया है जो कि हमारे यहाँ पे लोकल जो Govt Nursery है जहाँ पर फ्री के प्लांट्स मिलते हैं, और एक म्यूनिसिपल जो है नर्सरी भी मैंने शेयर किया है जहाँ पर मैंने परचेज़ किए थे कुछ प्लांट्स। तो आज मैं आपके साथ शेयर करूँगी उन प्लांट्स को। तो अभी फ़िलहाल तो मैं इन प्लांट्स को लगाने नहीं वाली हूँ क्योंकि जैसे कि मैंने पिछले वीडियो में बताया था मुझे जो है थोड़ा सा शोल्डर पेन है जिसकी वजह से मुझे स्ट्रिक्टली जो है गार्डनिंग करने के लिए मना किया गया है। तो अभी जस्ट मैं आपके साथ प्लांट शेयर करूँगी और 15 या 20 दिन बाद जो है मैं इन प्लांट्स को लगाऊँगी। और जो कि इससे पहले भी मैंने फ्रेंड्स एक वीडियो शेयर किया था कि मेरा जो गार्डन है, मैंने थोड़े दिन पहले मेरा गार्डन जो है डिस्टर्ब हो, हो गया था क्योंकि मेरे पड़ोसी जो है उनका एक रूम बांध रहे थे जिसकी वजह से मुझे मेरा जो है गार्डन थोड़ा शिफ्ट करना पड़ा था। और अभी जो है मेरा गार्डन बिल्कुल अस्त व्यस्त पड़ा है। मैं सोच रही थी कि अब जो है गार्डन में सेट करूँ, बट अचानक से मुझे जो है ये प्रॉब्लम हो गई थी। तो अभी फ़िलहाल मुझे 20-25 दिन के लिए कोई भी काम नहीं करना है, इसीलिए अभी फ़िलहाल मैं आपके साथ कुछ I think care के वीडियो से शेयर कर पाऊँगी। और जैसे ही मेरा गार्डन रेडी हो जाता है मैं आपके साथ एक ज़रूर अपडेट वीडियो शेयर करूँगी किस तरह की जो है चेंजेस मैं अपने गार्डन में लेकर आई हूँ। थोड़े बहुत प्लान मैं कर रही हूँ, देखते हैं कितने सफल होते हैं। तो आप ज़रूर मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन ज़रूर प्रेस कर दीजिएगा ताकि जैसे ही मैं वीडियो अपलोड करूँ आप तक नोटिफिकेशन तुरंत पहुँच जाए। तो चलिए देखते हैं कौन से प्लांट्स मैं Govt Nursery से लेकर आई हूँ। सो, सबसे पहला प्लांट है स्नेक प्लांट जो कि Municipal Nursery से मैं लेकर आई थी। तो दो वेराइटी सॉरी दो जो प्लांट्स है मैं स्नेक प्लांट के लेकर आई हूँ। तो रिसेंटली मैंने आपके साथ कई वीडियो शेयर किए हैं स्नेक प्लांट की जिसमें मैंने आपको डिफरेंट वेराइटीज़ बताई है, मैंने जो ऑनलाइन परचेज़ किए थे। तो काफ़ी जो है वेराइटीज़ मेरे पास हो चुकी है और स्नेक प्लांट में वेराइटीज़ पहचानना मुझे थोड़ा मुश्किल लगता है, तो मुझे ये थोड़े अलग लगे इसलिए मैंने ये दो वेराइटीज़ जो है स्नेक प्लांट की ली है। और कई वेराइटीज़ फ्रेंड्स स्नेक प्लांट की ऐसी होती है जो कॉमन लगती है, तो इसीलिए मैं दो लेकर आई हूँ। और ये गोरी चोरी का प्लांट है जिसे येलो टिकोमा भी कहते हैं, ये मैं Govt Nursery से फ्री में लेकर आई थी। तो जितने भी FREE Plants हैं मैंने इसमें से एक भी नहीं लिया है, मेरे हस्बैंड ने ही सारे लिए हैं। मैं तो वीडियो शूट कर रही थी, उन्होंने ही सारे प्लांट्स कलेक्ट किए हैं। तो गोरी चोरी में बहुत ही अच्छी फ्लावरिंग होती है, आप ज़रूर इसे गार्डन में ऐड कीजिएगा। ये अड़ूसी का प्लांट है, ये एक मेडिसिनल प्लांट है। अगर आपको खांसी कभी होती है तो इसके पत्ते अगर आप खाते हो तो बहुत ही रिलीफ होता है। तो इसे ज़रूर आप अपने गार्डन में ऐड कीजिएगा। इसे आप थोड़े बड़े पॉट में ग्रो कीजिएगा, ये काफ़ी हाइट में ग्रो करता है और इसे बहुत ही ईजीली अपने आप ही जो है ये नीचे से नए प्लांट्स ग्रो करता है। तो थोड़ा बड़ा पॉट दीजिएगा ताकि ये पूरा पॉट कवर कर ले और आपको अच्छा एक मेडिसिनल प्लांट घर पे मिल जाए। नेक्स्ट है फ्रेंड्स ये स्नो बुश का प्लांट। ये भी मेरे हस्बैंड को काफ़ी पसंद आया था। इसके पत्ते देखिए बहुत ही ब्यूटीफुल वेरीगेटेड है। तो अगर आप ये प्लांट ऐड करना चाहो तो कर सकते हो एज अ ऑर्नामेंटल प्लांट। इसकी आप अगर प्रूनिंग करते रहोगे टाइम टू टाइम ये बहुत ही अच्छा बुशी लुक देगा। और इसके पत्ते भी अगर आप वेरीगेटेड चाहते हो तो थोड़ा सा सनलाइट इसे ज़रूर दीजिएगा ताकि इसमें वेरीगेशन बना रहे। और ये भी मैंने जो है Govt Nursery से ही लिया है फ्री में। और नेक्स्ट प्लांट है फ्रेंड्स ये अजवाइन का प्लांट है जो कि मैंने Govt Nursery से ही फ्री में लिया है। तो मेरे हस्बैंड का कहना ये था कि आप ले लीजिए, आप चाहो तो किसी को दे दीजिएगा, क्योंकि कई ऐसे हमारे फ्रेंड्स होते हैं जिनके पास ये प्लांट्स नहीं होते हैं, तो आप चाहो तो उन्हें फ्री में भी दे सकते हो। मतलब हम ऐसे भी फ्री में ही लाते हैं, यानी आप अपने घर तक उसे लेकर आना है और आपको बस किसी और को गिफ्ट करना है तो आप इजीली उन्हें गिफ्ट कर सकते हो। इसीलिए दो चार एक्स्ट्रा प्लांट उन्होंने ले लिया है। तो अजवाइन को बहुत ही ईजीली आप गार्डन में ऐड कर सकते हो, कटिंग से बहुत ईजीली ग्रो होता है। और ये है गुलदाउदी का प्लांट। गुलदाउदी के कटिंग्स अभी से अगर आप लगाते हो तो विंटर सीजन तक इसके प्लांट्स अच्छे से रेडी हो जाएंगे और आपको बहुत ही ब्यूटीफुल इसमें फ्लावरिंग देखने मिलेगी। तो कौन सा कलर है अभी बिल्कुल पता नहीं है, देखते हैं क्या कौन सा कलर निकलता है। यह है फ्रेंड्स इरेंथमम का प्लांट। इरेंथमम में भी फ्लावरिंग होती है, बट इसके फ्लावर से ज़्यादा इसके पत्ते खूबसूरत होते हैं। देखिए इसके पत्ते देखिए कितने ब्यूटीफुल कॉम्बिनेशन आप इसका देखिए, बहुत ही ब्यूटीफुल मुझे लगता है। और इसकी भी अगर आप प्रूनिंग करते रहोगे तो बहुत ही ब्यूटीफुल लुक ये गार्डन को देता है। नेक्स्ट है फ्रेंड्स ये गुलाब का प्लांट है। तो एक देसी गुलाब का प्लांट मैं लेकर आई थी। तो इरेंथमम मैं फ्री में लेकर आई हूँ और गुलाब का जो है मैं सॉरी इरेंथमम और ये गुलाब सारे ही मैं जो है Municipal Nursery से लेकर आई हूँ ये दोनों प्लांट। तो I think thirty या फोर्टी रुपीज़ के ये प्लांट्स हैं। नेक्स्ट है फ्रेंड्स ये मेहंदी का प्लांट है। तो मेहंदी भी फ्री में मैं लेकर आई हूँ। तो मुझे आइडिया नहीं था, अभी मैं जब वीडियो बना रही थी तभी मैंने देखा कि मेहंदी का प्लांट भी आ चुका है। तो मेहंदी का प्लांट अगर आपके घर पे होता है बहुत ही अच्छी खुशबू जो है आसपास में ये फैलाता है। तो अगर आप ऐड करना चाहो तो इसे भी ज़रूर अपने गार्डन में ऐड कर सकते हो। नेक्स्ट है फ्रेंड्स ये तुलसी के प्लांट्स मैं लेकर आई हूँ Govt Nursery से। तो मेरे पास ऑलरेडी तुलसी का प्लांट है, बट मैं अभी रिसेंटली एक महीने के लिए बाहर चली गई थी तो उसकी कंडीशन थोड़ी अच्छी नहीं है तुलसी जी की, इसीलिए जो है मैं और तुलसी के प्लांट लेकर आई हूँ। तो इसमें मेरे और एक फ्रेंड के दोनों के प्लांट्स हैं। तो दो तीन प्लांट्स मैं लेकर आई हूँ जिसमें मुझे ही उन्हें एक पॉट में लगा कर देना है। तो मैं इन्हें जो है उसी पॉट में लगाऊंगी जिस पॉट में अभी प्रेजेंट मेरा तुलसी जी का प्लांट है।
नेक्स्ट है फ्रेंड्स ये येलो रातरानी रात रानी का प्लांट। तो बहुत ही ब्यूटीफुल जो है लुक देता है येलो रात रानी का प्लांट। अगर आपने वीडियो नहीं देखा है जो कि मैंने शेयर किया था nursery visit का, तो आप ज़रूर देखिएगा। उसमें मैंने दिखाया है कि बहुत ही ब्यूटीफुल लुक ये जो है उस नर्सरी को दे रहा है। तो ये थे फ्रेंड्स कुछ प्लांट्स जो कि मैं लेकर आई थी गवर्नमेंट और Municipal Nursery से, और मैं वर्मी कंपोस्ट के दो बैग भी लेकर आई हूँ। देखते हैं वर्मी कंपोस्ट इससे पहले मैंने यूज़ किया है, मुझे ठीक लगा था। अभी देखते हैं अगर अच्छा रिजल्ट मिलता है तो मैं कंटिन्यू करूँगी, वरना लोकल नर्सरी से ही मैं लेकर आऊँगी। तो ये थे फ्रेंड्स कुछ प्लांट्स जो कि मैं लेकर आई थी। आई होप आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। पसंद आया तो ज़रूर वीडियो को लाइक और शेयर कीजिएगा और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मिलते हैं एक नए वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए आप सभी अपना ख्याल रखिए, सेफ रहिए, हेल्दी रहिए and thanks a lot for watching my videos friends.